इंडिया गट बवनिन के सभी नेतागन, मेडिया के मेरे दोस्तों और यहां पर पदारे हुए दूसरे पार्टी के भी जो वो कारे करता हैं आप सभी को मेरा नमस्कार, आज हमारी बैटक हुई कम से कम दाई गंटे तक हमने बहुत से विशे पे चर्चा किये खास करके चुनाओ और चुनाओ के वक्त क्या-क्या कमजूरिया हो सकते हैं और क्या-क्या कठिनाईया आ सकते हैं किस डंग से उन चीजों को हम निबाना है और करेक्शन कर लेना है और हमारे कारेकरताओं को जो इंस्ट्रेक्शन देना है तो उसके बारे में आज हम डेटेल चर्चा करके काउंटिंग के दिन जो हमको केर लेना चाहिए और हमारे कारेकरताओं अब बहुत से गटबंदन पार्टी के नेता लोग पहले ही वो तै करके अपने केडर को बहुत से बार बोले हैं लेकिन फिर भी हम आजे प्रिकॉशन आज सब मिलके सब को एक ही एक इसारा देना था कि हम किस दंग से इस आतेल चुनाओं के दिन लड़ना चाहिए और बोलना चाहिए यह चीज़ पर हमने चर्चा की दूसरा हमारा जो गटबंधन का जो एक दिर्णे यह है कि हम जो आज बीजेपी और उनके साती लोग खास करके एक जीट पोल पे बहुत वो लोग चर्चा करेंगी और इसलिए लोगों में कन्विजन नहीं होना और वो जो नेरेटिव देने की कोशिश कर रहे हैं उसको हमने सचाई इस देश के लोगों को बताना चाहते हैं इंडिया गटबंधन कम से कम दो सो पच्चानों सीटें प्लस दो सो पच्चानों से ज़्यादा आएंगे कम तो नहीं आएंगे यह हमने आकलन किया कि सभी हमारे मेताओं से पूछने के बाद यह एक आकड़ा हमारे पास मिला है और इस आकड़े में कोई बदलाव नहीं है यह एक जनता की सर्वे है हमारा सर्वे नहीं है जो जनता ने सीधा हमारे को कहा है और हमारे नेताओं को जो इंफॉर्मेशन दिया है यह इंफॉर्मेशन पहुंचाया है उस आदार पर यह हमने आज आप लोगों को बता रहे हैं सरकारी सरवे तो होते हैं क्योंकि उनके पास बहुत से आकड़े बनाने का बिगाडने का ये पहले से भी है और उनके चंद जो मीडिया के दोस्त है उसको हाइफाइ करके वो भी लोग बताते हैं किसी लिए हम आपको सत्य बताना रियाल्टी बताना जनता का क्या मन है जनता जो कहिती है वो हम आपके सामने रख रहें और पूरे ऑल पार्टीज का एक दूसरा भी एक इंस्ट्रेक्शन है कि हर केडर को इसके बारे में बताना सिर्फ इसके लिए नहीं जो पहले मैंने कहां एलेक्शन में किस डंग से आकरी तक बैटना सी फॉर्म लेना और दूसरे जो फॉर्मालिटीज है वो कम्प्लीट होने तक कोई काउंटिंग हॉल से बाहर नहीं निकलना चाहिए तिल ही गेट्स सर्टिविकेट यह हमारे जो भी इंस्ट्रेक्शन से हमने दिये हैं और सभी लोग एक मत से इसको स्विकार किये हैं इसलिए मैं आपका दन्यवार करता हूं क्योंकि हमने इतनी कोशिस इकद्दा होके हमने की है और यह इकद्दा होने के वज़े से आज यह फिगर आपके सामने हम रख रहे हैं और दूसरा हां दूसरा इलेक्शन कमिशन के पास भी हम जाएंगे हम बताएंगे क्योंकि पहले पहले पेपर चन जगे बाद में गिनते थे उसमें भी गड़वड़ी हो सकते थे और दूसरे चीज़ों में भी गड़वड़ी हो सकते थे इसलिए हम एलेक्शन कमिशन के पास जाके हमारे गटवंदन के लीडर उनको जो कुछ भी हमारे सिकायते हैं उनके स हर डिस्टिक मेंस्टेट को वेजना है या रिटर्निंग ऑफिसर को वो भेजे जल से जल एक काम करें कि कल हमने समय मांगा है और तुमारो तो समय मांगा है इसलिए वो समय आते ही हम सब लोग मिलके उनसे प्रार्थना करेंगे कि भाई जो जो चीज़े हमने अपने मेमरेंडम में बताए है उसका रैटिफाई करो यही चीज़ आज अब तक हमारा हुआ मैं सबको धन्यवाद देता हूँ जो हमारे गटवंदन के नेता लोग है सबी लोग अटन्ड होगे और खासकर सीनियर लीडर्स या जो है बालो साब भी है केजरिवाल जी है हमारी कलपना जी भी है पवार साब तो पहले भी आये थे वो पहले से तेज़ेश्वी है और हमारे के अकलेज जी है और चंपन सुरेज जी है और यह चूरी साब है अब मेडम गांदी तो हमारी लीडर है हम तो और राहुल जी है राजा जी तो कहीं नहीं तो दिखते तो है हो मालूम है उसके बाद में हमारे सीपी आयम के यमेल के निदा है सभी हमारे सिवसेना भी है सब अब माप करना कोई को भूल गया है तो भी आपको तेकिन सब लीडर अटेंड करके सीरियसली डिसकेशन करके इस नतीजे पर हम आये हैं और निश्चित रूप से गटबंधन को भारी भोव मत मिलेगी यह मैं आपको खहिने के लिए या ठेराओ नमस्क्राइब नहीं मैं बोला सरकारी एग्जिक फोल एक नहीं नहीं बोला वही बोला इंडिया पार्टी यह है जनता का सर्वे हमारे पास है सरकारी सर्वे उनके पास है मैंने कहा है थैंक्यों वह आर यूनाइटेट ओनली वाइव आर डिवाइडिए उप्सुप पॉलिया और हमें नहीं बहुद इतने लोग यूनाइटेट है यह भालूजी आइसा ठेरे हमारे सामने वह जाड के जैसा इतने लंबे है और सभी लोग है के जुरिवाज यह इन्नों है आकले साब है और यह चुरी साब है राजा साब है सबी लोग हम यहां पर पवार है और मान है सबसे वह चीप मिनिस्टर पंजाब यह सबी लोग है इसलिए हम एक है एक रहेंगे हमारे कुछ डिवाइड करने की कोशिश मत करो नमस्कार थैंक यू